नमस्कार साथियों, मैं एक बार फिर जीएस राजपूत आपके सामने 24 तारीख की सेकंड मीटिंग का जो पेपर है उसमें जीएस को जो पूछा गया है उसका एनालिसिस कराने के लिए आपके सामने उपस्थित है। चलिए साथियों, तो पहला क्वेश्चन हमारे सामने लगा हुआ है स्क्रीन पे, हम देख लेते हैं क्या है। देखिए, हम बार-बार आपको आगाज कर रहे हैं कि पुस्तक से तो वो क्वेश्चन पूछ रहा है और यहां भर के पूछा है। क्या दे रहा है? एन एरा ऑफ डार्कनेस पुस्तक के लेखक कौन है? पंडित सुंदरलाल। उसके बाद ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है और ऑप्शन डी है। राइट आंसर की दुनिया में अगर हम चलें तो राइट आंसर हो जाता शशि थरूर। ये शशि थरूर की पुस्तक है। इतना इजी क्वेश्चन, आसान, हर पढ़ना है ही नहीं, बिना पढ़ने वाला क्वेश्चन, ये पढ़ने वाला जवाब है ही नहीं, बस केवल देखना, आंसर देना। अगर जो आंसर नहीं दे पा रहा है इसका तो बड़ी विटंबना है उनकी साहब। पेपर कैसे निकलेगा आप, अब मुझे नहीं पता। जी ट्वेंटी देश की बात कर लेते हैं। जी ट्वेंटी एक सम्मेलन है। जी ट्वेंटी ठीक बीस ग्रुप या बीस देशों का ग्रुप ऐसा कह दो आप। तो अब आप इसमें देख रहे हैं जनरल, ग्रेट, गुड और ग्रुप। राइट आंसर दिल्ली की तरफ आप जाएंगे। क्या दे रहा? क्षेत्र कार्य आधारित अनुसंधान को इस प्रकार वर्गीकृत किया गया है: ऐतिहासिक, प्रयोग सिद्ध, प्रयोगात्मक या जीवन संबंधी। राइट आंसर किसकी तरफ जाएगा? जीवन संबंधी। एक क्वेश्चन यहां और दिख रहा हमें, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर अब्दुल कलाम की क्या दे रहे हैं यहां पे? पी यू आर ए योजना संदर्भित है किससे? ग्रामीण, शहरी एवं ग्रामीण क्षेत्रों के लिए एक योजना, शहरी ग्रामीण संरेखण प्रदान करना, मेट्रो से तो कोई मतलब ही नहीं है। यहां से क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधाएं उपलब्ध कराना। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा था जिससे आपको यहां पे थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, तब इसका आप आंसर दे पाएंगे। तो क्या हो जाएगा मेरे हिसाब का इस, इसका आंसर राइट होना चाहिए, ये आंसर सही रहेगा। ठीक है, ये आंसर दिया है क्या? शहरी सुविधाएं उपलब्ध कराना, ग्रामीण शहरी योजना। राइट आंसर डी के साथ जाएंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में शहरी सुविधा उपलब्ध कराना, ये डॉक्टर अब्दुल कलाम आजाद जो पूर्व राष्ट्रपति रहे और वास्तविकता उनके पास राष्ट्रपति होने की शक्तियां रही। इस समय एसटी से महिला राष्ट्रपति हैं। यह भी क्वेश्चन आपसे बन सकता है कि ये बताओ एसटी समुदाय से आने वाली पहली महिला राष्ट्रपति, तो आज जो वर्तमान में राष्ट्रपति है वो आर्टिकल नंबर बावन के अंतर्गत राष्ट्रपति आता है। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल लगाता है, वित्तीय आपातकाल लगाता है और राष्ट्रपति शासन की भी घोषणा वही करता है। इससे भी क्वेश्चन पूछा गया। तो हम चार क्वेश्चनों को यहां देखें जिसमें से ऐसा लगा कि एक क्वेश्चन थोड़ा सा हाँ लग रहा था कि हाँ क्वेश्चन है, सोचना पड़ेगा। दूसरे क्वेश्चन में हमने आपको बताया था कि योजनाओं से क्वेश्चन आ रहा, तो ये आप पढ़ के गए होंगे। ऊपर वाला पुस्तक से क्वेश्चन आ रहा था, बार बार रिपीट कर रही हैं पुस्तकें, तो पुस्तक से क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं और ले लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या है? बाजरा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य। लीजिए भैया, अच्छा क्वेश्चन आ गया। अब अगर आप हम बात करेंगे जहां पे पानी कम होगा वहां पे मोटे अनाज उगाए जाएंगे, और मोटे अनाज में आता है बाजरा, तो कहां राजस्थान है क्या कहीं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजस्थान। सीधा है, लॉजिक लगाना था, आंसर देना था। नरोरा भैया एक लाख बार पढ़ाया होगा, बुलंदशहर से संबंधित है, परमाणु संयंत्र है क्या बुलंदशहर? राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्या दे रहा है? यूनाइटेड किंगडम की आधारित मुद्रा, बहुत शानदार, जापान की एन हो जाएगी, यूरो डॉलर, राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाउंड। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते, ग्रीन हाउस गैस क्या है? गैस तो क्या हाइड्रोजन छोड़ती है? बिल्कुल नहीं साहब। ग्रीन हाउस प्रभाव में आज ही क्लास में पढ़ा रहा था, आज ही पढ़ा रहा था और आज के ही पेपर में यह पूछा गया है। क्या कह रहा भैया? गैस जो अवरक्त किरणें उत्सर्जित और अवशोषित कर लेती हैं, या फिर गैस जो कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर लेती, नहीं बिल्कुल नहीं। क्या हो जाएगा राइट आंसर? हम बी के साथ जाएंगे भैया। क्या है ग्रीन हाउस किसको कहते हैं? अगर आप समझे साधारण भाषा में तो इसमें भैया नाइट्रोजन गैस शामिल है, इसमें मीथेन है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड है, इसमें ओजोन गैस है, इसमें जल बाष्प है। ये क्या होते हैं? ये सारी चीजें क्या है, जब ऊपर की तरफ आप देखते हैं बादल होते हैं तो ये सारी चीजें वहां ऊपर की तरफ पहुंचती हैं, ओजोन पर से टकराने के बाद ये वापस की तरफ आने का प्रयास करती हैं, वापस आती हैं, पृथ्वी को पूरा गर्म रखती हैं। और यही तो कहलाता है क्या, यही कहलाता है क्या पृथ्वी, यही कहलाता है क्या ग्रीन हाउस प्रभाव। ग्रीन हाउस प्रभाव में कौन सी गैस शामिल नहीं है, ये वाला क्वेश्चन हो सकता है आपसे पूछ ले। तो हमने जो गैसें आपको बोली हैं ये सारी शामिल हैं, इसके अलावा कोई और ऑप्शन दे तो वो शामिल नहीं है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लेके चलते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर 103 आएगा। प्रत्येक पंजीकृत आपूर्तिकर्ता को दी गई पहचान संख्या। भैया पहचान जीएसटी से हर बार क्वेश्चन पूछ रहा हूं, फिर ये जीएसटी से ही है क्वेश्चन। देखो क्या कह रहा, GST, HSN I, GST, GSTIN, GST identification number. Right answer मेरे हिसाब से हो जाएगा ए। साइबर सुरक्षा भारत पहल किस वर्ष शुरू की गई? 2018 में शुरू की गई थी। इस दिन को हम अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाते हैं हम भैया कितने? 21 सितंबर को। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, क्या बात है, इतना इजी। अब इससे इजी कुछ आ सकते हैं क्या बताओ? इससे इजी कुछ पूछ सकता है पेपर में? उत्तर प्रदेश पुलिस का पेपर है, उसी के तरह क्वेश्चन आ रहे हैं। ठीक है, देखो क्वेश्चन क्या पूछा है हमसे, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री मायावती तो थी नहीं भैया, तो हम इनको काट देंगे। और सानिया क्या दे रहे हैं?
सोनिया गांधी ये भी नहीं, और सरोजिनी नायडू ये भी नहीं। पहली महिला इंदिरा गांधी जी। हालांकि जिनको ये क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं आ रहा वो बहुत ज्यादा परेशान ना हो, पैनिक करने की जरूरत नहीं है, आप ऑप्शन देख के लगा लोगे। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और क्वेश्चन 107 से हम शुरू करते फिर निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे बड़ा खाद्य का उत्पादक है? क्वेश्चन अच्छा है, सोचना पड़ेगा। क्या दे रहे हैं? कोरोमंडल इंटरनेशनल लिमिटेड, कोई मतलब ना है यहाँ पे। राष्ट्रीय chemicals and fertilisers limited, right answer जाएंगे किसके साथ? सी के साथ, India farming fertiliser cooperative limited, right answer C हो जाएगा। मानव अधिकार से क्वेश्चन फिर पूछा गया है, हर पेपर में मानव अधिकार से क्वेश्चन आ रहा है और अच्छे से हमने आपको पढ़ाया था मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है आपको अच्छे से पता हो। अब बात यहां कह रहा है कि ये लागू किया गया था, लागू पूछ रहा है, नहीं तो तुरंत के तुरंत दस, दस, दस तारीख पे चला ये तो आप लगाओगे नहीं, आप यहां या फिर यहां टिक करोगे, ये दोनों आंसर नहीं है, आंसर सी है। क्या है भैया? 28 सितंबर 1993। अगला क्वेश्चन क्या है? भारत में कैशलेस अर्थव्यवस्था को भारत सरकार की डेड डैश पहल के साथ बढ़ाया गया है। बैंकिंग क्षेत्र का संकट हो ही नहीं सकता, विमुद्रीकरण नोटबंदी से कोई मतलब नहीं है इसका, स्वच्छ भारत से कोई लेना देना नहीं है, बचा ये कि डिजिटल इंडिया के साथ ही भैया कैशलेस का मतलब क्या है, सारे काम ऑनलाइन होने लगे, तो ये बात कही गई डिजिटल इंडिया के साथ जाएंगे। जो भी साथी पेपर देख रहे हैं ये उनसे कहना है कि बहुत अच्छे तरीके से ये देख के जाएं और पैटर्न इसी तरीके से आधारित है। आप चैनलों पे क्लासें ले पड़े हैं उससे कुछ नहीं होने वाला है, आप लगातार क्लासें लीजिएगा। मैं तो ये कह दूं कि आप कुछ टॉपिक पढ़ के जाइए, क्या फुल फॉर्म, क्या पढ़ के जाइए जीएसटी, क्या पढ़ के जाइए मानवाधिकार, क्या पढ़ के जाइए कृषि, क्या पढ़ के जाइए क्या पढ़ के जाइए दिवस, क्या पढ़ के जाइए देशों की राजधानी, और भारत के आसपास के जो देश हैं, भारत के जो आसपास के देश हैं उनसे संबंध हमारे कैसे हैं, किस तरीके से हैं, खेल जगत को पढ़ के जाइए। मैं दो चार दस टॉपिक तो आपको ऐसे ही बता दे रहा हूं, ऐसे ही बता दे रहा हूं जिनको पढ़ के आप जाइए। आप पढ़े मैराथन लाइन में ले लो भैया मैराथन, क्या कर सकते हैं हम। देखो क्या है, किस प्राचीन भारतीय ग्रंथ को, किस प्राचीन भारतीय ग्रंथ को आयुर्वेद का विज्ञान कहते हैं? भैया ऑप्शन डायरेक्ट दिया चरक संहिता, ये बॉम्बे इज राइट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या जरा पंचायतों, देखिए कितना आसान क्वेश्चन पूछा है, कि एक लाख बार बोला होगा भैया इसको, अनुच्छेद 243 से संबंधित है पंचायत। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्वेश्चन नंबर 112 क्या कह रहा हमसे, किस, देख लिए दूसरा दिवस आ गया भैया, भैया दूसरा दिवस आ गया, ये पहला दिवस पूछ लिया मौसम विज्ञान दिवस 25 मार्च को मनाया जाता है, क्या बताएं कब है?
मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? जल्दी से बता दें भैया, कब मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer, right answer, right answer हो जाएगा 23 मार्च, 25 मार्च नहीं 23 मार्च। क्या दर एस ए सी कोड में अंक कितने होते हैं? तो इसमें कितने अंक होते हैं भैया? 6 अंक होते हैं। लोहे पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल से तो फिर पूछ लिया, अभी बारदौली से क्वेश्चन आया था, फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल को लोहे पुरुष के रूप में जाना जाता है, ये आ गया। अगला क्या है, यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया, लीजिए। अब अगर बात करें यहां से, यहां से ये क्वेश्चन कोई भूल सकता है क्या? भारत ने ब्रिटिश शासन से किस वर्ष स्वतंत्रता प्राप्त की थी? अब बताएं आप, ये क्वेश्चन अगर आप नहीं लगा पाए तो आप वास्तविकता नौकरी करने योग्य नहीं है, नहीं, ठीक है। राइट आंसर यहां हो जाएगा 1947। अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन अगला क्या कह रहा, 116 से हम बढ़ेंगे, क्या दे रहा, 1997 में अपनाई गई किस अंतर्राष्ट्रीय संधि का उद्देश्य रासायनिक हथियारों के उत्पादन, भंडारण और प्रयोग को समाप्त करना है? रासायनिक हथियार सम्मेलन, ये इसका सही हो जाएगा, यही सही हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जम्मू कश्मीर में वॉर अगेंस्ट वेस्ट के लिए राजदूत के रूप में सितंबर 2023 में किसे नामित किया गया है? भैया विश्वनाथ आनंद बिल्कुल नहीं है, सचिन तेंदुलकर बिल्कुल नहीं है, विद्या बालन तो बिल्कुल नहीं है, कौन है भैया? कैप्टन बाना सिंह। अगला क्या है, कोशिका, लीजिए आ गया भैया, आज ही बता रहा था मैं कोशिका से कई सारे क्वेश्चन आपको आज बताए। राइबोसोम के बारे में भी आपको बताया हमने, राइबोसोम प्रोटीन निर्माण की फैक्ट्री होती है, क्या आंसर है कहीं? प्रोटीन संश्लेषण, डी इज राइट आंसर हो जाएगा। कितनी बार ये सारी चीजें बायोलॉजी जिनने हमसे पढ़ा होगा, एक एक बात हमने आपको बताई और एकदम आसान क्वेश्चन आया। ये वो राइबोसोम कोशिका के अंदर कुछ स्वतंत्र रूप में पाया जाता है, कुछ अंतःप्रद्रव्यी जालिका के में चिपका रहता है। आगे बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या लगा, 119 नंबर का क्या दे रहा, मैंग्रोव। अब दे-, देख लीजिए मैंग्रोव वन है, कितनी बार पढ़ाया। मैंग्रोव वितरण मुख्य रूप से अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में निम्नलिखित भागों में से किसमें पाया जाता है? लिटिल अंडमान नीचे पाया जाता है, उत्तरी अंडमान, कार निकोबार, निकोबार तो होगा नहीं, अंडमान अंडमान ही होगा, तो सबसे उत्तरी वाला अंडमान कौन है? उत्तरी अंडमान ही होगा। कौन सा है भैया, कौन सा है? उत्तरी अंडमान है ऑप्शन में है, ये आंसर इज राइट हो जाएगा। कहां दिक्कत है? उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिण अंडमान, लिटिल अंडमान, फिर उसके बाद डुंकन पास आता, नहीं 10 डिग्री चैनल आता, कार निकोबार, फिर ग्रेट निकोबार, फिर इंडोनेशिया, मैंग्रोव वन बंगाल की खाड़ी में ऊपर की तरफ पाए जाते, सुंदरबन के डेल्टे में, तो वही उत्तरी अंडमान है। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन ले लेते हैं आपसे। क्या दे रहा, एन ओ ए ए का मतलब क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय समुद्री और वायुमंडलीय संचालन। मेरे हिसाब से यही आंसर होना चाहिए। और क्या दे रहा, ए, ए ही, एक ही साइड ही हम जाएंगे, A answer is the right answer हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ आपको लेके चलें, कौन सा भारतीय राज्य चाय का प्रमुख उत्पादक है? प्रमुख उत्पादक पूछा तो असम लगाएंगे। सबसे अच्छे किस्म की चाय कहां? पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में होती है। अगला क्वेश्चन आपको ले ले रहे, डिस्प्ले पे शो हो रहा होगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की भूमिका क्या है? सांस्कृतिक आपदा प्रदान को, आदान प्रदान को बढ़ाना, बिल्कुल नहीं। वैश्विक व्यापार बिल्कुल नहीं। अंतर्राष्ट्रीय, बिल्कुल सही बात है भैया, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने है इसका मुख्य काम है। आगे बढ़ जाते हैं, अगला क्वेश्चन ले ले रहे हैं। क्या है? भारत में किस अधिनियम में गैर कानूनी और आतंकवादी गतिविधियों के निपटने के लिए रूपरेखा प्रदान की गई है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर के साथ अगर हम जाएंगे तो राइट आंसर मेरे हिसाब से ये हो जाएगा। एक बार आप इसको चेक कर लेना। ज्यामिति के जनक किसे कहा जाता है? पाइथागोरस को लगा के आया, केपलर हो नहीं सकता, अरस्तु है नहीं, भाई साहब कौन बचे हैं? डी के साथ जाएंगे। सोशल मीडिया संचार में एनालिटिक्स टूल का उपयोग करने का प्राथमिक लाभ क्या है? क्या दे रहे हैं? अब देखो एनालिटिक्स यानी कुल मिला के हम एनालिसिस कर रहे हैं। जैसे मैं आप वीडियो बना रहा हूं, फिर बाद में मैं देखूंगा कि आपने क्या कमेंट किए नहीं किए, तो एनालिसिस हम तभी तो कहेंगे, हम देखेंगे हमारा प्रदर्शन कैसा रहा। प्रदर्शन को मापने के लिए लॉजिकल क्वेश्चन, कहीं पढ़ने वाला क्वेश्चन है ही नहीं, लॉजिक लगाने का क्वेश्चन है। अगर देखो हिंदी में लिखा विश्लेषण उपकरण, आखिरकार हम विश्लेषण करेंगे बाद में। अब आपके पास ये वीडियो आने वाला है, फिर आप प्रतिक्रिया देंगे, फिर हम देखेंगे हमारा प्रदर्शन कैसा रहा, बच्चों ने लाइक किया नहीं किया। ये बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या दे रहा? डेड डेड डैश वह धन है जो वैध तरीके से अर्जित किया जाता है और ऊपर ले ले रहा है इसको, और इसका हिसाब किताब रखा जाता है जिसके लिए आयकर या अन्य कर का भुगतान करते हैं। भैया वो सफेद धन होगा, काला धन थोड़ी होगा, हम उसके लिए टैक्स चुका रहे हैं, सफेद धन होगा। अगला क्वेश्चन ले ले रहे हैं। अगला क्वेश्चन आ जा रहा है भारतीय संविधान। लीजिए संविधान से क्वेश्चन है और आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है, और दूसरा ज्योग्राफी से है। इसमें तीन क्वेश्चन देख रहे हो, तीन क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन सीधे जीएस राजपूत सर द्वारा आपको यानी कितनी बार पढ़ाया गए होंगे। देखो क्या जरा, भारतीय संविधान की प्रस्तावना यानी उद्देशिका में कौन सा शब्द यह दर्शाता है कि भारत किसी भी बाहरी नियंत्रण से मुक्त है। कितनी बार बताया इस शब्द का मतलब कि हम अपने देश के अंदर संप्रभुत्व संपन्न गणराज्य हैं, हम अपने देश के अंदर सर्वशक्तिमान हैं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर बॉम्बे की तरफ जाएंगे। क्या दे रहा देख लो भैया क्वेश्चन आपको मेरे, मेरे द्वारा जो आपको इंडियन ज्योग्राफी पढ़ाया जाता उसमें आप अगर जाएंगे तो आप अरावली पर्वत को कुछ इस तरीके से पाएंगे, और उसके बाद आप दूसरा जो यहां दे रहा अरावली के बाद विंध्य पर्वत को आप कुछ ऐसा पाएंगे, उसके बीच में आप चाहते हैं यहां मालवा का पठार है, आंसर लगा दो भैया, है मालवा का पठार, लीजिए राइट आंसर आ गया।
अरावली पर्वत दिल्ली तक जाता है, पालनपुर से शुरू होता गुजरात के दिल्ली तक जाता है। और यहाँ पे विंध्य पर्वत जो है ये मुख्य रूप से एमपी में है, बल्कि तीन राज्यों को में भी को ये टच करता है। और बीच में यहाँ पे मालवा का पठार है, मालवा के पठार को चंबल नदी ने पूरा काट छाट दिया है। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सोशल मीडिया पूछ रहा है हमसे, सोशल मीडिया में कंटेंट क्यूरेशन शब्द का अर्थ क्या है? कुल मिला के हम कंटेंट को जोड़ रहे हो, अन्य स्रोतों से प्रासंगिक कंटेंट का चयन, आयोजन और साझाकरण करना। मेरे हिसाब से राइट आंसर हम डी के साथ जाएंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ लेके चलते हैं आपको। अगला क्वेश्चन कहाँ है? आ गया भैया, पेनिसिलिन की खोज बिल्कुल डायरेक्ट बता देंगे हम। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है क्या कहीं? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग यानी सी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन और आ रहा है, क्या कह रहा है, एक सौ इकतीस नंबर का क्या क्वेश्चन होगा? भारत रूस वार्षिक शिखर सम्मेलन का क्या महत्व है? राजनीतिक साझेदारी और रक्षा सहयोग को मजबूत करना, पर्यटन को बढ़ावा देना, कोई मतलब नहीं है, व्यापार बंद, राइट आंसर ए के साथ जाएंगे। तो ये जीएस के क्वेश्चन आपके रहे। उसके बाद आपकी हिंदी के क्वेश्चन लग जाते हैं। तो ये जीएस का पूरे तरीके से एनालिसिस रहा साथियों। अब आप इसको देख लेंगे कैसा रहा, आपने क्या स्कोर की है और आपने स्कोर की, आप पेपर देके आए तो चेक करिए आपका कितना जीएस सही गया है, ठीक है। और जो आने आने वाले दिनों में जिन्हें, यानी कुल मिला के कल जो बच्चे पेपर देने के लिए जाएंगे उनके लिए एक सीधा सीधा मैसेज है, आप जो टॉपिक इनमें आ रहे हैं उनसे आप, मैंने टॉपिक बोले हैं उनसे आप, उन टॉपिकों से आप पढ़ के अच्छे तरीके से जाएंगे साथियों।